Welcome back to my channel viewers. आज के इस वीडियो में हम लोग do and do not यानी कि क्या चीज़ यहाँ पे सकारात्मक है, कौन से POINTS पॉजिटिव हैं, कौन से पॉइंट नेगेटिव है, इसको देखेंगे। पॉजिटिव टैग वर्ड्स और नेगेटिव टैग वर्ड्स। सबसे पहले यहाँ पे देखिए पॉजिटिव टैग वर्ड्स हम लोग पहले देखेंगे, देन उसके बाद नेगेटिव टैग वर्ड्स देखेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या लिखा है कि बच्चों के अनुभव को स्वीकार करना। जब बच्चा है तो वो अपने साथ कुछ ना कुछ अनुभव लेके आता है, तो एक टीचर को उसके अनुभव को स्वीकार करना चाहिए, एक्सेप्ट करना चाहिए, ठीक है। दूसरा देखिए पॉइंट क्या है, दूसरा है करके सीखना। लर्निंग बाय डूइंग पे बहुत फोकस है। बच्चा जो काम खुद करके सीखता है वो उसके माइंड में स्थिर रहता है, यानी कि लर्निंग बाय डूइंग को फोकस किया गया है, तो इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला है प्रोत्साहन। प्रोत्साहन मतलब होता है इनकरेज। आपको बच्चों को इनकरेज करना है छोटे-छोटे वर्क में। अगर बच्चा निराश हो रहा है तो आपको उसे क्या करना है, यानी कि उससे आपको प्रोत्साहन करना है, इंकरेज करना है, ताकि वो किसी भी कार्य को ना छोड़े, करने के लिए उसमें मोटिवेशन बना रहे। तो ये पॉइंट भी ध्यान रखिएगा। अगला देखिए क्या है, गतिविधियाँ। बच्चों को गतिविधियों के माध्यम से पढ़ाना चाहिए, एक्टिविटी करानी चाहिए। तरह-तरह की एक्टिविटी होती हैं, तो उनको जब आप एक्टिविटी कराएंगे तो बच्चों में रुचि उत्पन्न होती है, तो एक्टिविटी भी आपका पॉजिटिव टैग वर्ड है। अगला देखिए क्या है, समावेशी कक्षा। समावेशी शिक्षा हो या समावेशी कक्षा हो, इसका मतलब ये होता है कि किसी भी बच्चे को आपको मतलब कि भेदभाव नहीं करना है, सभी को समान शिक्षा देनी है। समावेशी कक्षा में बच्चों को अलग नहीं करते हैं, बल्कि एक साथ पढ़ाया जाता है, चाहे वो दृष्टिबाधित हो, चाहे उनमें कोई डिसेबिलिटी पाई जा रही हो, चाहे वो बहुत ही प्रतिभाशाली बच्चे हों, सभी बच्चे एक साथ पढ़ते हैं। तो इंक्लूसिव एजुकेशन भी आपका पॉजिटिव टैग वर्ड में आएगा। अगला है बाल केंद्रित शिक्षा। बाल केंद्रित शिक्षा यानी कि जो शिक्षा है, जो शिक्षा प्रणाली है, वो बाल केंद्रित होनी चाहिए। बच्चे को ध्यान पर ही पूरा सिस्टम होना चाहिए। जो भी एजुकेशन सिस्टम होता है वो बाल केंद्रित होना चाहिए कि बालक के लिए क्या चीज़ अच्छी है, क्या चीज़ अच्छी नहीं है। तो बाल केंद्रित शिक्षा भी आपका पॉजिटिव टैग वर्ड है। अगला देखिए क्या है, लोकतांत्रिक और प्रजातंत्र वातावरण। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है, जब भी पेडागॉजी के जो क्वेश्चन देखेंगे, अगर वहाँ पे बच्चे को लोकतांत्रिक वातावरण मिल रहा है यानी कि वो आपका पॉजिटिव होगा। इसका मतलब ये है कि बच्चे को आज़ादी होनी चाहिए कि बच्चा अपने डाउट को क्लियर कर सके, प्रश्न पूछ सके, जो भी आप पढ़ा रहे हैं भय का माहौल ना हो, लोकतांत्रिक वातावरण हो, भय का वातावरण नहीं होना चाहिए, बच्चा डरे नहीं, बच्चा वहाँ पे सीखे और अपने डाउट को वो टीचर से फ्रीली पूछ सके। तो इसीलिए लोकतांत्रिक जो वातावरण है वो आपका पॉजिटिव टैग वर्ड है।
अगला देखिए वर्ड है एक्टिव और क्यूरियोसिटी। एक्टिव यानी कि बच्चा सक्रिय होना चाहिए। सक्रिय मतलब यानी कि बच्चा ऐसा नहीं है कि आप बस पढ़ा रहे हैं, वो बच्चा चुपचाप बैठा है क्लास में, शांति है पूरे क्लास में और बच्चा निष्क्रिय होकर बैठा है। तो बच्चा निष्क्रिय नहीं होना चाहिए, सक्रिय होना चाहिए, एक्टिव होना चाहिए। अगर आप पढ़ा रहे हैं तो बच्चा उसमें रुचि ले और रुचि जब लेगा तो वो सक्रिय होकर उस चीज़ को पढ़ेगा। तो बच्चा हमेशा एक्टिव होना चाहिए, इसलिए एक्टिव वर्ड भी पॉजिटिव में आएगा। और क्यूरियोसिटी, क्यूरियोसिटी यानी कि जिज्ञासु, बच्चा जिज्ञासु होना चाहिए, उसमें इच्छा होनी चाहिए कि जो वो सीख रहा है वो उसको सीखना चाहे, ठीक है, तो जिज्ञासु होना चाहिए। नेक्स्ट देखिए क्या है, नेक्स्ट वर्ड है बहुभाषिकता। बहुभाषिकता यानी कि मल्टीलिंगुअलिज्म। एक क्लास रूम में अलग-अलग मातृभाषा वाले बच्चे होते हैं, तो ये जो मल्टीलिंगुअलिज्म होता है क्लासरूम, वो एक रिसोर्स होता है। ध्यान रखिएगा, ये कोई बाधा नहीं डालता है, बल्कि ये एक संसाधन के रूप में देखा जाता है, इसलिए बहुभाषिकता भी पॉजिटिव टैग वर्ड है। अगला है प्रगतिशील शिक्षा यानी कि प्रोग्रेसिव एजुकेशन, ये वर्ड भी आपका पॉजिटिव में आएगा। देन अगला है वास्तविक या दैनिक जीवन से जोड़ना। जैसा कि एनसीएफ बहुत फोर्स करता है कि जो भी आप पढ़ाएं वो उसके वास्तविक जीवन से जुड़ा होना चाहिए, इसलिए इस पॉइंट को भी ध्यान रखिएगा। अगला पॉइंट है हस्तपरक अनुभव यानी कि हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस, उन्हें अनुभव करने के मौके मिले, ठीक है, हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस, हस्तपरक, तो ये भी वर्ड आपका पॉजिटिव में आएगा। अगला देखिए क्या है, सर्वगीण विकास। इसका मतलब होता है बच्चे की जो शिक्षा है उससे बच्चे का सर्व सर्वगीण विकास होना चाहिए, यानी कि उसके हर पहलू का, इमोशनल, ठीक है, उसका मेंटली, फिजिकल, इमोशनल, हर पक्ष का विकास होना चाहिए। इसीलिए जो सर्वगीण विकास है यानी कि ओवरऑल डेवलपमेंट है, ये आपका पॉजिटिव वर्ड हुआ। अगला देखिए क्या है, मुक्त अंत वाले प्रश्न, जिसे ठीक है यहाँ पे रा होगा अपसारी चिंतन। अपसारी चिंतन यानी कि मुक्त अंत वाले जो प्रश्न होते हैं वो आपका पॉजिटिव में आएगा। इस तरह के जो क्वेश्चन होते हैं यानी कि मुक्त अंत वाले जो क्वेश्चन होते हैं उसमें एक नहीं बच, बल्कि अलग-अलग आंसर बच्चे देते हैं, जिसमें डाइ-, जो डाइवर्जेंट थिंकिंग से जुड़ा हुआ है, यानी कि बच्चा कई कई पहलुओं में सोच सकता है, ठीक है, अलग-अलग डायरेक्शन में सोचता है, तो ये आपका पॉजिटिव में आएगा मुक्त अंत वाले प्रश्न। अगला देखिए क्या है, सकारात्मक दृष्टिकोण होना चाहिए, ठीक है, पॉजिटिव। और नेक्स्ट देखिए क्या है, नेक्स्ट है आत्मनिर्भर, बच्चा आत्मनिर्भर बने। नेक्स्ट देखिए क्या है, क्षेत्र भ्रमण। क्षेत्र भ्रमण का मतलब होता है फील्ड ट्रिप। जैसे कि अगर आप साइंस पढ़ा रहे हैं तो बच्चे को जब आप लेके गए, कोई आपने वहाँ पे उसको फील्ड ट्रिप कराई और आपने उसे अनुभव कराया, तो उसने क्या करा, उसने खुद एक्सपीरियंस करा चीज़ों को। तो ये जो क्षेत्र भ्रमण है, फील्ड ट्रिप है, ये आपका पॉजिटिव टैग वर्ड है। अगला देखिए क्या है, सृजनात्मकता यानी कि क्रिएटिविटी, ये भी आपका पॉजिटिव टैग वर्ड है, यानी कि बच्चे को तरह तरह की आप एक्टिविटी कराएं जिससे उनकी क्रिएटिविटी बढ़े, ठीक है। अगला देखिए क्या है, पोर्टफोलियो का प्रयोग। पोर्टफोलियो का प्रयोग, इसमें बच्चे के हर तरह के जो जो उसने अचीव किया होता है सब चीज़ मेंशन होती है, ठीक है। नेक्स्ट देखिए क्या है, पुनर्बलन। पुनर्बलन मतलब होता है रीइंफोर्समेंट, यानी कि अगर बच्चा कुछ अच्छा काम कर रहा है तो आप उसे पुनर्बलन दें कि वाह शाबाश। तो इस तरह से जो वर्ड यूज़ करते हैं, गुड, वेरी गुड, शाबाश, तो ये क्या करता है, बच्चे को पुनर्बलन देता है। अगला देखिए क्या है, रचनावाद। रचनावाद में आपके प्याजी प्याजे आएंगे, वाइगोत्स्की भी आएंगे, जो ये मानते हैं कि बच्चे अपना ज्ञान का निर्माण खुद कर सकते हैं, तो ये भी आपका पॉजिटिव टैग वर्ड होगा। अगला देखिए क्या है, विविधता, वैरायटी, ठीक है। संकलन करना, बच्चों को इंगेज करें, तरह तरह की एक्टिविटीज़ कराएं, उन्हें इंगेज करें, खोजने का मौका दें, तो ये सभी चीज़ें आपका पॉजिटिव टैग वर्ड में आएंगी। अगला देखिए क्या है, अगला है अवसर देना, यानी कि बच्चे को अपॉर्चुनिटी मिले, जहाँ कहीं पर भी अपॉर्चुनिटी बच्चे को मिल रही होगी वो हमेशा पॉजिटिव होगा। देन देखिए क्या लिखा है, चर्चा में शामिल करना, यानी कि बच्चों को चर्चाओं में शामिल करना, उनके जो वो सोच रहे हैं, जो उनकी थिंकिंग है उसको समझना, तो ये भी आपका पॉजिटिव टैग वर्ड में आएगा। अगला देखिए क्या है, अगला है प्रत्येक बच्चे विशिष्ट। इसका मतलब ये क्या है, इसका मतलब ये है कि हर बच्चा अपने में यूनिक होता है, इस बात को ध्यान रखिएगा। इंडिविजुअल डिफरेंसेस पाए जाते हैं, तो हर बच्चा अपने में यूनिक है, ये सोचकर ही आप उन्हें शिक्षा दें, ठीक है। हर बच्चे में कुछ ना कुछ अच्छाई होती है, यूनिकनेस होती है, तो इसीलिए ये जो प्रत्येक बच्चा विशिष्ट, ये भी आपका पॉजिटिव टैग वर्ड में आएगा। अब हम लोग देखेंगे निगेटिव टैग वर्ड्स के निगेटिव टैग वर्ड्स में क्या क्या आएंगे। सबसे पहले यहाँ पे देखिए क्या लिखा है, पुस्तक केंद्रित शिक्षा या शिक्षक केंद्रित शिक्षा। अगर टीचर सेंटर एजुकेशन है, जहाँ पे टीचर को सेंटर माना जा रहा है या बुक को सेंटर माना जा रहा है, तो ये हमेशा निगेटिव ही होता है, ध्यान रखिएगा। चाइल्ड सेंटर शिक्षा होनी चाहिए, पुस्तक केंद्रित शिक्षा या शिक्षक केंद्रित शिक्षा नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट देखिए क्या है, कोरी स्लेट, खाली स्लेट। बच्चे को अगर आप ये कह दें कि वो कोरी स्लेट होते हैं या खाली स्लेट होते हैं, तो ये भी आपका निगेटिव में ही आएगा। बच्चा जब स्कूल आता है तो कोई ना कोई अनुभव लेकर आता है, ये ध्यान रखिएगा। अगला देखिए क्या है, लैंगिक असमानता, यानी कि अगर आप लड़के लड़की में भेदभाव कर रहे हैं कि लड़के मैथ अच्छे से कर लेते हैं, लड़कियां नहीं कर पाती हैं, या इस तरह की अगर कहीं पर भी लैंगिक असमानता है, पक्षपात हो रहा है, तो वो भी आपका निगेटिव में ही आएगा। अगला देखिए क्या है, अगला किसी भी ऑप्शन में अगर केवल लिख के आ रहा है, मात्र लिख के आ रहा है या ही लिख के आ रहा है, इस बात को ध्यान रखिएगा। केवल लिख के आए, मात्र लिख के आए, यानी कि ओनली लिख के आए, मात्र लिख के आए या ही लिख के आए या सिवाय, बजाय, ये जो वर्ड्स आते हैं वो हमेशा नेगेटिव ही होगा सेंटेंस, ध्यान रखिएगा। किसी में भी अगर रटने को प्रमोट किया जा रहा है, रोट लर्निंग को प्रमोट किया जा रहा है, तो वो भी आपका निगेटिव ही होगा। अगला देखिए क्या है, याद करना। जैसे कि अगर आप किसी भी चीज़ को रटा रहे हैं, बच्चों को समझाने ने, बच्चा चीज़ें रट रहा है, तो ये भी निगेटिव ही होता है। स्मरण करना, कंठस्थ करना, ये वर्ड अगर आपको किसी भी सेंटेंस में दिखे, किसी भी वाक्य में दिखे, तो वो हमेशा निगेटिव ही होगा, ध्यान रखिएगा। कंठस्थ माने भी रटना ही होता है, याद करना ही होता है, तो इसको ध्यान रखिएगा। ओनली है, रोट लर्निंग है, मेमोराइजेशन है, ये सभी वर्ड्स निगेटिव ही हैं, निगेटिव टैग वर्ड्स में आएंगे, ठीक है। अगला देखिए क्या है, निष्क्रिय। जैसा कि अभी हमने कहा कि बच्चा, कोई टीचर है, वो व्याख्या पे व्याख्या दिए जा रही है, बच्चा निष्क्रिय होके, पैसिव होके केवल सुन रहा है, तो ये भी आपका निगेटिव ही होगा। अगला देखिए क्या है, अगला है दंड, सज़ा, शिकायत, समस्या, बोझ, अनुशासन, हतोत्साहित करना। मतलब ये है बच्चे को आप छोटी-छोटी चीज़ों में दंड दे रहे हो या उनको आप पुरस्कार दे रहे हो, दंड और पुरस्कार अगर दोनों लिख के आएँ तो वो भी आपका निगेटिव ही होता है, ध्यान रखिएगा। आप बच्चे को दंड नहीं दे सकते हैं, छोटी-छोटी बात में अगर आप उन्हें पुरस्कार दे रहे हैं तो कब तक की आप उन्हें पुरस्कार देंगे, ठीक है। तो दंड और पुरस्कार दोनों ही आपका निगेटिव में आएगा। दंड यानी कि सज़ा है या शिकायतें हैं, समस्या है, बोझ है, अगर पढ़ाई को आप एक बोझ की तरह बना दें तो ये भी क्या है, ये भी निगेटिव ही होगा, तो बोझ नहीं बनानी है पढ़ाई। अनुशासन, अगर आप क्लास में केवल अनुशासन बनाए रखे हैं, डिसिप्लिन में पूरा क्लास है, बच्चे पैसिवली बैठे हैं, शांत है क्लास, तो ये भी आपका निगेटिव ही होगा। हतोत्साहित करना यानी कि अगर आप बच्चे से ये कह रहे हैं कि तुम क्यों नहीं अच्छे हो, वो देखो कितना अच्छा है, तो इस तरह से आप बच्चे को क्या कर रहे हैं, हतोत्साहित कर रहे हैं, डिस्करेज कर रहे हैं। आपको बच्चे को प्रोत्साहित करना है, इनकरेज करना है, कभी भी डिस्करेज नहीं करना है। तो दंड, सज़ा, शिकायत, समस्या, बोझ, अनुशासन, हतोत्साहित करना, ये सभी वर्ड्स निगेटिव ही होंगे। पनिशमेंट है, कंप्लेन, प्रॉब्लम, बर्डन, डिसिप्लिन और डिस्करेज। ओके, अगला देखिए क्या निगेटिव वर्ड है, परिभाषा। जैसे कि कोई भी आप पढ़ा रहे हैं उसकी आप परिभाषाओं पे परिभाषाएं बता रहे हैं, तो ये क्या है, ये भी निगेटिव होगा। प्रतियोगिताएं आप निरंतर कंपटीशन कराए जा रहे हैं, तो ये भी आपका निगेटिव में ही आएगा। बच्चों को बच्चों की गलतियों को इंगित करना, ये भी आपका निगेटिव में ही आएगा, ध्यान रखिएगा। अगला देखिए क्या है, व्याकरण। ध्यान रखिएगा, व्याकरण जिसे ग्रामर कहते हैं, उर्दू में कवायद कहते हैं, इस पर अगर बल दिया जा रहा है तो ये आपका निगेटिव में ही आएगा, कभी भी ये पॉजिटिव नहीं हो सकता है, तो इस पॉइंट को भी ध्यान रखिएगा।
अगला देखिए क्या है, अंक, ग्रेड, रैंकिंग, उत्तीर्ण और अनुत्तीर्ण, यानी कि अगर आप बच्चे को मार्क्स के बेसिस पे जज कर रहे हैं, मार्क्स दे रहे हैं, या बच्चा पढ़ाई पढ़ाई मार्क्स के लिए कर रहा है कि मुझे इतने नंबर लाने हैं, तो ये जो होता है मार्क्स या ग्रेड मिल रहे हैं या रैंकिंग, आप उसके रैंक के हिसाब से यानी कि बच्चे को फर्स्ट सेकंड थर्ड कर रहे हैं, इस तरह से उन्हें क्लासीफाई कर रहे हैं, वर्गीकृत कर रहे हैं, तो ये सभी चीज़ें निगेटिव में ही आएंगी। अनुत्तीर्ण उत्तीर्ण भी आपका निगेटिव में ही आएगा। कभी भी पढ़ाई मार्क्स के लिए नहीं करी जाती है, ग्रेड के लिए नहीं करी जाती है, ना ही आपको बच्चों को रैंकिंग यानी कि रैंक देनी है कि फर्स्ट है सेकंड है, तो इस तरह से सभी वर्ड्स किस में आ जाएंगे, निगेटिव में आ जाएंगे। अगला देखिए क्या है, तुलना। अगर आप बच्चे को दूसरे बच्चे से तुलना कर रहे हैं तो ये भी निगेटिव में ही आएगा। बच्चों को हमेशा उनके प्रीवियस नॉलेज के हिसाब से कंपेयर करना चाहिए कि पहले उस उनका क्या लेवल था और अब क्या लेवल हो गया है। लेकिन अगर कंपेयर आप कर रहे हैं दो बच्चों में तो ये भी निगेटिव होगा, पक्षपात कर रहे हैं, बाइस है, तो ये भी आपका निगेटिव होगा। अगला देखिए क्या है, अलग करना और वर्गीकरण करना। बेसिकली यहाँ पे कहने का ये मतलब है कि आप बच्चे को अलग कर दें कि ये बच्चे वीक हैं, ये बच्चे होशियार हैं, तो ये जो अलग करना वर्ड हो जाएगा ये भी क्या हो जाएगा, आपका निगेटिव में ही आएगा। ये अच्छे बच्चों की क्लासेस अलग लगा दें, वीक बच्चों को अलग कर दें या डिसेबिलिटी वाले बच्चों को अलग कर रहे हैं, तो अलग करना भी आपका निगेटिव में ही आएगा। वर्गीकरण करना यानी कि आप क्लासीफाई कर रहे हैं कि इतने बच्चे एवरेज हैं, इतने बच्चे वीक हैं, इतने बच्चे इंटेलिजेंट हैं, तो ये वर्गीकरण यानी कि क्लासिफिकेशन करना भी निगेटिव में ही आएगा। नेक्स्ट देखिए क्या है, नियंत्रित करना। नियंत्रित करना का मतलब ये हुआ कि अगर आप पूरे क्लास को सिर्फ कंट्रोल कर रहे हैं, नियंत्रित कर रहे हैं, तो ये भी आपका निगेटिव में ही आएगा। बंद अंत वाले प्रश्न, जैसा कि अभी हम लोगों ने पॉजिटिव में, अगला देखिए कि बंद अंत वाले प्रश्न लिखा है, मतलब कि ये है कि किस कोई भी क्वेश्चन ऐसा है जिसमें बच्चा कुछ यानी कि सोच नहीं रहा है, डाइवर्जेंट थिंकिंग नहीं है, कन्वर्जेंट थिंकिंग है, तो ये जो कन्वर्जेंट थिंकिंग होगी ये आपकी निगेटिव में आ जाएगी, ठीक है। अभी सारी चिंतन आपका निगेटिव में आएगा और पॉजिटिव में इसका क्या हो जाएगा, इसका अपोजिट यानी कि क्लोज एंडेड क्वेश्चन है तो ये निगेटिव में हो जाएगा, और अगर ओपन एंडेड क्वेश्चन है तो वो आपका पॉजिटिव में हो जाएगा जिसमें डाइवर्जेंट थिंकिंग आएगी। अगला देखिए क्या है, कठोर अनुशासन में शिक्षा, यानी कि ऐसा अनुशासन, ऐसा वहाँ का वातावरण बनाए हैं कठोर, अगर कहीं पर भी कठोर वर्ड है, ठीक है, तो वो हमेशा नेगेटिव होगा, इसको भी ध्यान रखिएगा। कठोर अनुशासन में शिक्षण, ये मतलब है कि ऐसा अनुशासन बनाए हैं जहाँ भी बच्चा डर रहा हो, कठोर अनुशासन, तो ये भी आपका निगेटिव में ही आएगा। अगला देखिए क्या है, रिवॉर्ड, जैसा कि अभी हम लोगों ने समझा है कि छोटी छोटी बात में आप बच्चे को पुरस्कार दे रहे हैं और बच्चा क्या हो जा रहा है, लालची हो जा रहा है, वो सिर्फ पुरस्कार के लिए ही पढ़ाई कर रहा है फिर। तो ये जो पुरस्कार है, रिवॉर्ड है, ये भी आपका निगेटिव में ही आएगा। अगला देखिए क्या है, अगला है श्याम पट से उत्तर उतारना। यहाँ पे बच्चे क्या कर रहे हैं, यहाँ पे भी बच्चे एक्टिव नहीं है। बच्चा किसमें एक्टिवली पार्टिसिपेट कर रहा है इस बात को ध्यान रखिएगा। श्याम पट से अगर वो उतार रहा है तो ये कोई गतिविधि नहीं है, ठीक है। गतिविधि ये नहीं होती है कि आप उस ब्लैक बोर्ड से बच्चों को उतरवा रहे हैं और कह रहे हैं ये भी एक्टिविटी हो रही है, बिल्कुल भी नहीं। तो ये भी आपका निगेटिव में आ जाएगा। दबाव, चिंतन, ये भी आपका एक्ट यानी कि निगेटिव में आएगा। बच्चा स्ट्रेस में है, बच्चा हमेशा पढ़ाई मतलब कि कोई ऐसा नहीं है कि बोझ समझे या चिं-, उसको स्ट्रेस हो जाए, तो इस तरह से जो स्ट्रेस है यानी कि चिंता है, दबाव है, ये भी आपका किस में आ जाएगा, ये भी आपका निगेटिव में ही आएगा। अगला देखिए क्या है, समूह पृथक्करण, यानी कि बच्चा, एक बात ध्यान रखिएगा कि बच्चा हमेशा ग्रुप में अच्छा बनता है, सीखता है, उसमें सहभागिता आती है। यहाँ पे कह रहे हैं समूह पृथक्करण, तो ये जो समूह को आप अलग कर रहे हैं, पृथक्करण कर रहे हैं, सेपरेट कर रहे हैं ग्रुप को, तो ये आपका निगेटिव में हो जाएगा। तो आज हम लोगों ने कुछ निगेटिव यानी कि do and do nots देखे, ठीक है। वीडियो अच्छी लगी हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो, पेडागॉजी सॉल्व करने में ये आपको हेल्प करेगी। वीडियो अच्छी लगी हो, आपके लिए हेल्पफुल रही हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में एक नई वीडियो के साथ।